Hello everyone, welcome back to my channel. So part three के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पर गन की सेक्रेटरी आकर उसे बोलती है कि गन, तुम इतने सालों से सिंगल हो, अब तुम्हें भी एक अच्छी सी लड़की ढूंढकर उससे शादी कर लेनी चाहिए। उसके बाद गन यहाँ पर अपनी एक्स गर्लफ्रेंड के बारे में सोचता है जो उसे धोखा दे दी रहती है। उसके बाद वो अपनी एक्स वाइफ के बारे में सोचता है और वो भी उसे धोखा देकर चली गई रहती है। और वो अपनी सेक्रेटरी को बोलता है कि मैं अभी अपने पास्ट से पूरी तरह से उबर नहीं पाया हूँ, तो अभी मुझे थोड़ा सा टाइम चाहिए। मैं अभी किसी और लड़के को एक्सेप्ट करने के लिए रेडी नहीं हूँ। मैं बस चाहता हूँ कि मेरी बेटी खुश रहे। उसके बाद वो विमला के बारे में सोचता है और मन ही मन हंसने लगता है, क्योंकि यहाँ पर गन विमला को लाइक करने लगता है। यहाँ पर विमला से मिलने उस रिसोर्ट की एचआर आती है जिसका नाम नेहा रहता है। उसे बोलती है कि विमला, तुम तो ऑन को जानती ही होगी, उसने ही तुम्हें यहाँ पर जॉब करने के लिए भेजा है। मैं उसकी फ्रेंड हूँ, मैं यहाँ पर एचआर डिपार्टमेंट में काम करती हूँ और ऑन ने तुम्हें एक इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट खोजने के लिए बोला है और वो डॉक्यूमेंट गन अपने घर पर रखता है और वो अपने घर में किसी को भी जाने नहीं देता है। तो यहाँ पर विमला उसे बोलती है, अगर वो किसी को जाने नहीं देता अपने घर तो फिर मैं कैसे उसके घर से वो डॉक्यूमेंट लेकर आऊँगी। तो नेहा बोलती है कि मैं तुम्हारी हेल्प करूँगी इसमें, तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, बट हाँ तुम्हें बहुत सावधान रहना होगा क्योंकि बॉस बहुत ही डेंजरस इंसान है। अगर वो एक बार तुम्हें पकड़ ले तो फिर मैं भी तुम्हें नहीं बचा सकती। तो तुम्हें बॉस का दिल जीतना होगा, तुम्हें बॉस को ऐसा बनाना होगा ताकि वो तुम पे पूरी तरह से ट्रस्ट कर सके और ऐसा कोई काम मत करना जिससे तुम पकड़ी जाओ। उसके बाद तो मैं सारी चीज़ें खुद संभाल लूँगी, तुम बस अपना टास्क कंप्लीट करो जो तुम्हें ऑन ने दिया है। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है जिस गुंडे को गन पकड़ लेता है वो गुंडा अपने बॉस के पास पहुंचता है। यहाँ पर उसका बॉस उसे मारता है और बोलता है कि तुम्हें एक छोटा सा काम दिया था, तुमसे वो भी नहीं हो पाया। तो यहाँ पर वो गुंडा बोलता है कि बॉस, मैंने उसके रूम में सब जगह वो प्रॉपर्टी पेपर खोजने की कोशिश की, बट मुझे वो प्रॉपर्टी पेपर उस, उसके घर में कहीं नहीं मिले। उस गुंडे का बॉस बोलता है कि ऐसा नहीं हो सकता, ये पॉसिबल ही नहीं है। गांव वालों ने वो प्रॉपर्टी मुझे नहीं बेचकर गन को बेच दी और गन तो फ्री में उनके प्रॉपर्टी लेगा नहीं, इसका मतलब वो प्रॉपर्टी के पेपर कहीं तो होंगे। अभी हम लोग थोड़ा वेट करते हैं, मैं गन को ये एहसास दिलाऊंगा कि उसने बहुत गलत आदमी से पंगा लिया है। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है कि यहाँ पर विमला गन के गोदाम में आती है तो वो देखती है कुछ गुंडे उसके गोदाम के पास खड़े हैं और वो लोग पेट्रोल से उसके गोदाम में आग लगाने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर विमला उन गुंडों से बचने की कोशिश करती है ताकि वो लोग उसे देख ना पाए और इधर विमला को समझ नहीं आता कि वो आखिर क्या करे। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है कि यहाँ पर किचन की जो इंचार्ज रहती है वो गन के मैनेजर को आकर के बोलती है कि मैंने सुना है कि बॉस ने एक न्यू सेक्रेटरी हायर की है, तो गन का मैनेजर बोलता है कि हाँ, किचन की इंचार्ज जो रहती है वो बोलती है कि मैं हमेशा से गन की सेक्रेटरी बनना चाहती थी, बट मुझे हिम्मत ही नहीं हुई इस जॉब के लिए अप्लाई करने की। तो यहाँ पर गन का मैनेजर बोलता है कि बट तुम अभी जो काम कर रही हो वो काम भी बहुत अच्छा है, तुम अपना काम मेहनत से करो और अगर तुम्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत पड़े तो तुम मुझे ज़रूर बताना, मैं तुम्हारी हेल्प करूँगा। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है कि यहाँ पर गन का मैनेजर रिसोर्ट में जो गार्डन रहता है वहाँ पर जाता है, जहाँ पर एक लड़की पौधा लगा रही होती है जो गार्डन डिपार्टमेंट की मेन रहती है। और गन का मैनेजर उसे आकर के बोलता है जो हमारा नया गार्डन बन रहा है वो कितने दिन में कंप्लीट हो जाएगा। तो गार्डन डिपार्टमेंट की जो हेड रहती है वो बोलती है कि मुझे दो वीक का और टाइम चाहिए, उसके बाद ये काम कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर गार्डन डिपार्टमेंट की जो हेड रहती है वो गन के मैनेजर को लाइक करती है। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है कि गन का जो गोदाम रहता है उस, उसमें आग लग गई रहती है। तो यहाँ पर गन का स्टाफ लोग बोलता है कि बॉस लगता है आपके गोदाम में आग लग गई है। तो यहाँ पर गन दौड़ कर अपने गोदाम जाता है। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है जिस गोदाम में आग लग गई रहती है विमला वहीं पर रहती है और वो आग को बुझाने की कोशिश करती है, बट वो वहीं पर फंस जाती है। उसके बाद गन अपने गोदाम पहुंचता है तो वो देखता है विमला वहां पर फंसी हुई है। तो वो उसे उठाता है और उससे पूछता है कि तुम यहाँ क्या कर रही थी। तो विमला जैसे उसे बोलती है कि कोई यहाँ पर आया था, तब तक वो बेहोश हो जाती है। उसके बाद गन उसे अपने गोद में उठाकर बाहर ले जाता है और फिर सीन यहाँ पर खत्म हो जाता है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं जल्दी इसका एक न्यू एपिसोड लेकर के आऊँगी जो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो उसके लिए वेट करिएगा। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर से एक न्यू वीडियो के साथ।